आज हम लोग को अनुसंख्या गुणधर्म और अभिक्रिया की कोटि में अंतर में समझना है। ये दो मार्क्स में पूछे जाते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसलिए इसको माथे में हटा ही लीजिएगा। इसलिए सबसे पहला गुणधर्म को देख लेते हैं कि अंतर क्या है। क्या अभिक्रिया में जो अनुसंख्या गुणधर्म जो है वो कुल अणुओं की संख्या होती है, लेकिन ये सिर्फ वैसी अणुओं की संख्या होती है जिसका सांद्रण बदला जाता है या बदल बदल सकता है। उसके बाद जो है दूसरा है कि अनुसंख्या गुणधर्म जो एक सैद्धांतिक पद है, यानी इसे सिर्फ गणित के द्वारा ही साबित किया जा सकता है, लेकिन अभिक्रिया की कोटि को जो प्रयोग द्वारा भी साबित किया जा सकता है। उसके बाद है कि अनुसंख्या गुणधर्म में ये हमेशा पूर्णांक में होती है, मतलब पूरा का पूरा, या तो दो होगा या तो माइनस दो होगा, ये नहीं कि दो दशमलव एक दशमलव दो, ये दशमलव में नहीं होता है, यह जो है बटे में नहीं होता है। और वहीं पर अभिक्रिया की कोटि बटे में भी हो सकता है, यानी भाग में भी हो सकता है, दशमलव में भी हो सकता है, इसलिए यह प्रभाज भी हो सकता है, फ्रैक्शन भी हो सकता है। उसके बाद चौथा अंतर है कि अनुसंख्या गुणधर्म का मान कभी जीरो नहीं हो सकता, लेकिन अभिक्रिया की कोटि का मान जीरो भी हो सकता है, जैसे कि शून्य कोटि की अभिक्रिया में। उसके बाद पांचवा अंतर है कि अनुसंख्या गुणधर्म में जो क्रिया विधि की कोई जानकारी नहीं मिलती है कि अभिक्रिया कैसे होती है, किस प्रकार होती है, इस सब की जानकारी आपको अनुसंख्या गुणधर्म से नहीं मिलेगी। लेकिन अभिक्रिया की कोटि जो है हमें बताती है कि अभिक्रिया कैसे संपन्न हो रही है, किस तरह से संपन्न हो रही है, तो ये सारी जानकारी अभिक्रिया के बारे में जानकारी हमें अभिक्रिया की कोटि से मिलती है। ये पांच अंतर आपको माथे में हटा लेना है।